नमस्कारम sadhguru, पूरे जेएनयू समुदाय की ओर से मैं हमारे अनमोल जेएनयू परिसर में आपका स्वागत करती हूँ। आज शाम यहाँ आपकी मौजूदगी हमारे लिए सौभाग्य और खुशी की बात है।
जब आप बोलते हैं तभी वो काम करता है।
हम इस कार्यक्रम को लेकर बहुत उत्साहित हैं और दर्शकों की विशाल भीड़ हमारा उत्साह और आभार दोनों प्रदर्शित करती है। खासकर मंच पर तीन मॉडरेटर आपके साथ मंच पर मौजूद होकर अभिभूत हैं। हम आपको और दर्शकों को अपना परिचय देना चाहेंगे। मैं अणिमा सोनकर, रूसी और मध्य एशियाई अध्ययन स्कूल ऑफ इंटरनेशनल स्टडीज़ में पीएचडी कर रही हूँ। मैं सिर्फ आनंदित नहीं हूँ, आपसे मिलना किसी सपने के सच होने जैसा है और इस कार्यक्रम का अभिन्न हिस्सा बनना मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण है।
नमस्ते sadhguru, मेरा नाम सुंदरेश है। मैं Zakir Hussain centre for international studies से पीएचडी कर रहा हूँ। मैं बहुत खुश हूँ। अपनी खुशी व्यक्त करने के लिए मेरे पास शब्द नहीं हैं।
हेलो sadhguru, मेरा नाम अंजलि योगी है। मैं पीएचडी कर
अरे आप भी योगी हैं।
एक अलग योगी, मगर मैं स्कूल ऑफ इंटरनेशनल स्टडीज़ से centre for South Asian studies में अपनी पीएचडी कर रही हूँ और आपके यूट्यूब वीडियो देखने से लेकर आपके साथ बातचीत तक का सफ़र बहुत ज़बरदस्त रहा है।
sadhguru, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आज रात कार्यक्रम किस प्रकार होगा। हमने लगभग 10 से 12 सवाल तैयार किए हैं जिसकी हम पैनल में चर्चा करेंगे। इसके बाद हम सोशल मीडिया पर आए कुछ सवालों को उठाएँगे, क्योंकि हम समझते हैं कि हर कोई कैंपस में मौजूद नहीं हो सकता, इसलिए हमने ऐसे सवाल चुने हैं जिनसे युवा संबंध जोड़ पाएँगे। इसके बाद हम आज शाम के शानदार दर्शकों से सवाल आमंत्रित करेंगे। धन्यवाद। sadhguru, तो पहला सवाल है, जब हमने जेएनयू के विद्यार्थियों और विद्वानों को इस youthandtruth अभियान के बारे में बताया तो सबसे पहला सवाल इस अभियान के आधार के बारे में उठा। तो सच्चाई असल में होती क्या है और आप हर सवाल का जवाब देने के काबिल कैसे हैं?
मुझे खुशी है कि आप पूछ रहे हैं कि सच्चाई क्या है। जो भी चीजें जीवन के सभी आयामों में कारगर हो वही सत्य होगी, है ना? इस देश में प्राचीन समय से ही सत्यमेव जयते कहा जाता रहा है। इसका मतलब है कि सिर्फ सत्य कारगर होता है। जब महात्मा गांधी आए तो उन्होंने उस समय इसे एक राजनीतिक नारे की तरह इस्तेमाल किया।
मगर अब आप ऐसी स्थिति में पहुँच गए हैं जिसमें आप सवाल करेंगे कि सत्य कारगर होगा या नहीं। तो मैं आपके लिए इसे दूसरे तरीके से बोल रहा हूँ। जो भी जीवन के सभी आयामों में सच में कारगर होगा, वही सत्य होगा। हेलो? जो चीज़ वास्तव में जीवन के हर पहलू में कारगर होती है, वो सत्य ही होगी, है ना? तो मुझे कौन सी चीज़ काबिल बनाती है, यही आपको आज पता लगाना चाहिए। क्योंकि मैं नहीं कह सकता कि मैं सभी सवालों के जवाब दे सकता हूँ। आपको पता लगाना चाहिए।
sadhguru, अगला सवाल ये है, आप जानते हैं कि जेएनयू राजनैतिक रूप से जीवंत परिसर है और इस परिसर में अराजनैतिक होना असंभव है या प्रैक्टिकल नहीं है। किसी न किसी तरीके से हमें किसी खास विचारधारा से जोड़ दिया जाता है, राइट, लेफ्ट, सेंटर। मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ। जब मैं इस कैंपस में आया तो मुझे तुरंत हॉस्टल नहीं मिला था, तो एक छात्र कार्यकर्ता मेरे पास आया और उसने मुझे अपने कमरे पर आने के लिए कहा। मैं उसके कमरे पर गया और जब मैंने वहाँ देखा, उस छोटे से कमरे में पहले से सात छात्र रह रहे थे, तो मैंने वहाँ रहने से इनकार कर दिया और मैं कैंपस के बाहर रहने लगा। मगर एमए और बीए के विद्यार्थियों का एक बड़ा ग्रुप वहाँ रहता है और उनके वहाँ रहने के कारण राजनीतिक गतिविधियों आदि में हिस्सा लेना एक तरह का बंधन हो जाता है। तो जब वे राजनीतिक गतिविधियों में शामिल होते हैं तो उन्हें किसी खास विचारधारा से जोड़ दिया जाता है। ये पहली चीज है। दूसरा उदाहरण है, जब भी हम कैंपस के मुद्दों या राष्ट्रीय अथवा अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर कोई विशेष राय देते हैं तो हम एक खास विचारधारा से जोड़ दिया जाता है। आपसे मेरा सवाल ये है sadhguru कि एक छात्र कोई साइड लिए बिना या स्वतंत्र कैसे रह सकता है?
ये
This has become a
सिर्फ़ आपकी यूनिवर्सिटी में ही नहीं, देश भर में आम बात हो गई है। अगर आप देश के बारे में कुछ बोलने के लिए मुँह खोलते हैं तो वो आपको किसी विचारधारा से जोड़ने की कोशिश करेंगे। सिर्फ़ आपको ही नहीं, मुझे भी।
all the time.
हर समय लोग मुझे कभी लेफ़्ट, कभी राइट से जोड़ते हैं। कभी कभी वे मुझे सेंटर में लटकाना चाहते हैं। मैंने हमेशा ये बात साफ़ की है, मेरा सरोकार लोगों से है। राष्ट्रीयता से भी नहीं, मेरा सरोकार बस लोग हैं, क्योंकि मैं हर तरह के लोगों के साथ काम करता हूँ। भारत में, भारत से बाहर, राजनेताओं, अभियुक्तों, आदिवासी स्त्रियों, हर तरह के लोगों के साथ, ठीक है? विद्यार्थियों के साथ, हर किसी के साथ। मेरी चिंता मनुष्य को लेकर है, जीवन।
मगर हर हाल में कोई न कोई आपको किसी नोटिस बोर्ड पर लगाना चाहता है, राइट बोर्ड या लेफ्ट बोर्ड या कुछ और। ये एक दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है क्योंकि ये एक लोकतंत्र को बर्बाद करने की प्रक्रिया है। अभी ऐसा है, मान लीजिए आप राइट के लिए प्रतिबद्ध हैं, मैं लेफ्ट के लिए प्रतिबद्ध हूँ, क्योंकि मैं अधिक लेफ्ट दिख रहा हूँ, ठीक है? तो अब हम प्रतिबद्ध हो चुके हैं। तो मैं पूछता हूँ, अब सीक्रेट बैलेट का क्या काम है? हम जानते हैं कि ये तीन लोग राइट राइट के लिए वोट करेंगे, ये लेफ्ट को वोट देगा, हर कोई जानता है। फिर सीक्रेट बैलेट का क्या मतलब है?
What is the point of offering a, a citizen
एक नागरिक को नेतृत्व चुनने का प्रस्ताव देने का क्या मतलब है? तमिल भाषा में लोकतंत्र का मतलब है जननायकम। इसका मतलब है कि लोग ही नेता हैं। इसका यह अर्थ है। लोग नेता हैं, मगर सभी नेता तय हैं। आप उनसे नेता कैसे बनाएँगे? आप लोकतंत्र कैसे चलाएँगे? अगर आप एक जीवंत लोकतंत्र चाहते हैं तो सबसे महत्वपूर्ण चीज यह है, कुछ पार्टी कार्यकर्ताओं को छोड़कर बाकी आबादी किसी भी पार्टी, किसी विचारधारा से न जुड़ी हो। हम किसी को पाँच साल मौका देते हैं, अगर वे अच्छा करते हैं तो हम उन्हें एक और मौका देते हैं, अगर वे अच्छा नहीं करते तो हम किसी और को ले आते हैं। ये इस तरह होना चाहिए, मगर दुर्भाग्य से ये दुनिया भर में प्रचलित हो गया है।
in United States?
America में ये और बदतर था। मैं अमेरिका में गर्व से बताता था कि हम एक जीवंत लोकतंत्र हैं, मगर पिछले पाँच सालों में मैं भारत के जीवंत लोकतंत्र के बारे में मौन हो गया हूँ, क्योंकि हम भी उन्हीं की तरह बन गए हैं। ये ऐसा है, एक सीनियर रिपब्लिकन नेता मर रहा था, वो मृत्युशैया पर था। मृत्युशैया पर उसने अनुरोध किया कि वो डेमोक्रेटिक पार्टी में शामिल होना चाहता है। लोगों ने कहा, तुम नहीं, तुम जीवन भर रिपब्लिकन रहे हो, आपके पिता और आपके दादा भी सभी रिपब्लिकन थे, और अब मृत्युशैया पर तुम डेमोक्रेट बनना चाहते हो। उसने कहा, हाँ, मैं एक डेमोक्रेट बनना चाहता हूँ। उन्होंने पूछा, क्यों? वो बोला, मैं चाहता हूँ एक डेमोक्रेट मर जाए। स्थिति इतनी खराब हो गई है। कृपया आप सभी युवा लोग, मैं देश के हर नागरिक से, मगर खास तौर पर यूनिवर्सिटी के युवाओं से यह कह रहा हूँ, कृपया देश में मुद्दों पर बहस कीजिए, पक्ष मत लीजिए। देश के हर मुद्दे पर आपको बहस करनी चाहिए, मगर अपने जीवन के इस चरण में आपको पक्ष नहीं लेना चाहिए, क्योंकि आप देश में लोकतंत्र को नष्ट कर रहे हैं, क्योंकि ये एक जाति, समुदाय या धर्म की तरह है।
मैं इस पार्टी का हूँ, आप उस पार्टी के हैं, चाहे जो हो जाए, मैं सिर्फ अपनी पार्टी को ही वोट दूँगा। ये एक सामंती समाज है, ये एक लोकतांत्रिक समाज नहीं है। इसलिए मैं इस यूनिवर्सिटी और किसी भी यूनिवर्सिटी के सभी युवाओं से अनुरोध करता हूँ कि अभी आपको कोई राजनीतिक पक्ष नहीं लेना चाहिए, आपको मुद्दों पर बहस करनी चाहिए और महत्वपूर्ण यह है कि जो भी उनका समाधान देगा उन्हें वोट मिलना चाहिए। जो भी एक उचित हल बताए
Proper solution.
उन्हें वोट मिलना चाहिए। आपका वोट पहले से ही समर्पित है, तो आप लोकतंत्र को नष्ट कर रहे हैं, कृपया ऐसा मत कीजिए। हमारे पास जो सबसे कीमती चीज है, हम जिन परेशानियों से गुजरते हैं और सभी न्यूज चैनल हम पर चिल्लाते रहते हैं, ये सब हम सिर्फ इसलिए सहन करते हैं क्योंकि हमारे पास लोकतंत्र है। कृपया पक्ष लेकर इसे नष्ट मत कीजिए।
sadhguru, अब मुझे अपना सवाल पूछने में भी डर लग रहा है, क्योंकि मेरा सवाल है, मैं एक छात्र कार्यकर्ता हूँ। मुझे अलग अलग मंचों, खासकर मीडिया पर अपने संगठन का प्रतिनिधित्व करने के बहुत से अवसर मिलते हैं और ऐसा करते हुए मुझे काफ़ी पहचान मिलती है। मगर जब मैं उन्हीं विद्यार्थियों और युवाओं के साथ संवाद करती हूँ जिनके बीच मेरी पहचान है, तो वे मुझसे साफ तौर पर बहुत विनम्रता दिखाने की उम्मीद करते हैं। तो खासकर राजनीति में एक महिला के लिए ऐसा क्यों है? मैं जो अच्छा काम कर रही हूँ उसकी सफलता के लिए मुझे शर्मिंदा क्यों महसूस कराया जाता है?
देखिए, आप जिस सफलता को सफलता मान रही हैं वो सिर्फ एक पहचान है, जिसका मतलब है कि कुछ लोग उसकी सराहना कर रहे हैं। जो लोग आज सराहना कर रहे हैं, कल सुबह वे पलट कर आप पर पत्थर फेंकेंगे। वही लोग। दुनिया का यही तरीका है, ठीक है? तो किसी की सराहना पर आसमान में मत उड़िए। ये ऐसा है जैसे आप बाहर गए, किसी ने आपसे कहा कि आप धरती के सबसे शानदार इंसान हैं, तो आप बादल पे उड़ते हुए घर पहुँचे। कौन से नंबर का बादल? सिर्फ नौ। दक्षिण भारत में बादल का नंबर ग्यारह होता है। आप जिस भी नंबर के बादल पर सवार होकर घर पहुँचे, घर पर लोगों ने आपको आपकी असलियत बताई और सब बिखर गया। इस मोड में मत आइए, ऊपर मत उड़िए और नीचे भी मत आइए किसी के कुछ कहने पर। ऐसा सिर्फ तभी होता है जब आप नहीं जानते कि आप कर क्या रहे हैं। अगर आप इस बारे में स्पष्ट हैं कि आप क्या कर रहे हैं, तो लोग जो चाहें कहें, वे बड़ी बातें कहेंगे, लेकिन आप सीमाएँ जानते हैं, वे बुरी चीजें कहेंगे, मगर आप जानते हैं कि आप क्या कर रहे हैं। जीवन में बस यही महत्वपूर्ण है। अगर आप इस बात पर फूल जाएँगे कि किसी ने कुछ अच्छा कह दिया या निराश हो जाएँगे कि किसी ने कुछ बुरा कह दिया, तो आपके जीवन पर इसका असर होगा। <laughs> आप बड़ी जिम्मेदारी नहीं उठा सकते, क्योंकि अगर आप इससे प्रभावित हो रहे हैं कि कोई आपके बारे में अच्छी या बुरी चीजें कह रहा है, तो आप अपने जीवन को सीमित कर लेंगे, क्योंकि अगर आप बाहर कदम निकालते हैं तो जाहिर है कि तरह-तरह के लोग तरह-तरह की बातें करेंगे। लोग मुझ पर हर तरह का आरोप लगा चुके हैं, दुनिया भर के आरोप, जो एक मनुष्य कर सकता है और जो नहीं कर सकता है, सब कुछ। मगर जब तक आप जानते हैं कि आप क्या कर रहे हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता।
sadhguru, यहाँ हम इस सवाल को थोड़ा और आगे ले जाना चाहेंगे। हालाँकि ये एक खतरनाक सवाल है।
सवाल कभी खतरनाक नहीं होता, सिर्फ जवाब होता है।
कैंपस थोड़ा खतरनाक है शायद।
नहीं, बस जवाब होता है। आप मुझे खतरे में डालना चाहते हैं, मुझे कोई परेशानी नहीं है।
वीसी ने कहा है कि कैंपस बहुत शानदार है।
तो
क्या आप थोड़ी आवाज बढ़ा सकते हैं प्लीज? हम्म?
तो जब मैं एक विद्यार्थी के रूप में यूनिवर्सिटी में आई तो मैं सोचती थी कि राजनीति में क्यों जाएँ, बस अपना करियर बनाकर यूनिवर्सिटी से चले जाएँ। तो मेरा नज़रिया करियर केंद्रित था। आप क्या सोचते हैं, क्या छात्र जीवन और राजनीति एक अच्छा मिश्रण है? क्या आपको लगता है कि ये कुल मिलाकर एक अच्छा मिश्रण है?
देखिए, पहले राजनीति शब्द को समझते हैं। दुर्भाग्य से आज इस देश में अगर मैं कहूं कि वे राजनीति कर रहे हैं, तो इसका मतलब है कि वे कुछ बुरा कर रहे हैं। दुर्भाग्यपूर्ण। राजनीति का मतलब है कि आपका काम नीति बनाना है। राजनीति इसीलिए होती है। राजनेता का मतलब है ऐसा इंसान जो नीति निर्माण में शामिल है। नीति निर्माण किसी राष्ट्र के निर्माण के लिए जरूरी है या नहीं? वो जरूरी है या नहीं? तो सबसे पहले राजनीति शब्द का नेगेटिव अर्थ हटा दीजिए। अगर आप राजनीति करके लोगों के साथ बुरे तरीके से चीजें कर रहे हैं तो निश्चित रूप से आपको यह छोड़ देना चाहिए। लेकिन अगर आप समझने की कोशिश करते हैं कि नीति कैसे बनाई जाती है, हो सकता है कि आप भविष्य में राजनेता ना बने, पता नहीं, मगर हर युवा को यह जानना चाहिए कि नीति किस तरह बनाई जानी चाहिए, किसी समाज या देश के लिए समाधान किस तरह ढूंढा जाना चाहिए। हर किसी को इसके बारे में सोचना चाहिए, वरना हम गैर जिम्मेदार नागरिक समाज बन गए हैं, जहां हम जाकर वोट तक नहीं देते क्योंकि हम नहीं जानते कि ये क्या है। हमें लगता है कि राजनीति का मतलब भ्रष्टाचार है, हमें लगता है कि राजनीति का मतलब एक दूसरे के साथ कुछ बुरा करना है। नहीं, राजनीति का मतलब है नीति बनाना सीखना। नीति बनाने का मतलब है किसी ऐसे बिंदु पर पहुंचना जो हर किसी के लिए कारगर हो, हर किसी के लिए नहीं तो कम से कम अधिकतम लोगों के लिए। देश या दुनिया में नीति निर्धारित करने का मतलब है
Arriving at a
एक खास रूपरेखा तय करना ताकि वो हम सबके लिए काम करे।
क्या यह महत्वपूर्ण नहीं है? चाहे आप दो सदस्यों वाला या चार सदस्यों वाला परिवार चलाने जा रहे हो, या कोई छोटा मोटा कारोबार या कोई संस्था या देश, क्या यह ज़रूरी नहीं है कि आप ऐसा ढांचा बनाने का तरीका सीखें जो सभी संबंधित लोगों के लिए कारगर हो? क्या यह अहम नहीं है? चाहे आप भविष्य में कुछ भी करें।
हम इस पर थोड़ा स्पष्टीकरण चाहते हैं। तो sadhguru, आपने अपने एक पुराने वीडियो में वामपंथी झुकाव रखने का ज़िक्र किया है। आप पोस्टर लगाने का काम करते थे और आप देर रात की बैठकों में शामिल होते थे और पोस्टर लगाते थे। और बाकी काम किए, मगर जब जब हम कैंपस में विद्यार्थियों के साथ विचार विमर्श कर रहे थे तो हमने पाया कि sadhguru को बहुत से लोगों द्वारा राइट विंग का माना जाता है। हालाँकि आपने इससे पहले भी स्पष्ट करने की कोशिश की है, मगर ये
राइट विंग कहाँ है? ये राइट आर्म है।
<laughs> मगर sadhguru, ये धारणा इसलिए है क्योंकि आपने पहले भी डिमोनेटाइजेशन के मुद्दे पर सरकार का समर्थन किया, उसके बाद देश में कोई बम विस्फोट ना होने पर भी। तो क्या sadhguru
इसे स्पष्ट करते हैं हुँ?
क्या sadhguru अब दक्षिणपंथी हो गए हैं?
देखिए, फ़िलहाल हम तमिलनाडु सरकार के साथ काम कर रहे हैं, जो आप जानते हैं कि अन्ना द्रमुक है। कोई नहीं जानता कि वो कौन सी विंग है।
Uh,
हम आंध्र प्रदेश सरकार के साथ काफ़ी काम कर रहे हैं। उनके बारे में भी मुझे लगता है कि आप तय नहीं कर सकते कि वो कौन सी विंग है। और वो विंग केंद्र में बड़ी विंग का हिस्सा थी, मगर अब वो नहीं है, वो उसके खिलाफ हो रही है। हम केरल में काम कर रहे हैं, जो वामपंथी है, और हम केंद्र सरकार के साथ काम कर रहे हैं। अगर आप चाहें तो उसे दक्षिणपंथी कह सकते हैं। मैं कह रहा हूँ, सरकार के साथ क्या समस्या है? एक लोकतांत्रिक देश में सरकार का मतलब है लोगों की पसंद, है ना? कोई ये कहे कि मैं लोगों की पसंद का सम्मान नहीं करता, मैं सिर्फ़ अपनी पसंद का सम्मान करता हूँ, मेरे ख्याल से आप पागल हैं। आप आप कट्टरपंथी हैं। आप अपने विश्वासों को लेकर कट्टर हैं। मैं किसी विंग से नहीं जुड़ा हूँ, मगर जब जनता चुनती है तो चाहे मैं उससे सहमत होता हूँ या नहीं होता हूँ, निजी तौर पर चाहे मैं सहमत हूँ या नहीं, मैं लोगों की इच्छा के सामने सिर झुकाऊँगा, क्योंकि एक लोकतंत्र का यही मतलब है।
now,
अब महत्व, लोकतंत्र का महत्व यही है।
why can't we have
आपने मेरे बारे में बातें कही, मैं सिर्फ़ चौदह साल का था, ठीक है? कृपया मुझे माफ़ कर दीजिए।
युवा खून था उस समय।
अब भी, अभी युवा हूँ,
sadhguru, आप उसे ऐसे पेश कर रहे हैं जैसे वह आपकी गलती थी।
नहीं नहीं, मैंने ये नहीं कहा कि वो मेरी गलती थी। मैं बस आपको ये बता रहा हूँ, वो सत्तर का दशक था। उन्नीस सौ सड़सठ में चे की मृत्यु हुई। आप नहीं समझते, उस समय
Che was like uh,
चे हमारे बड़े भाई जैसा था, वो मर गया और उसे कैसे मारा गया ये कहानियाँ हर जगह फैलने लगीं और हम सभी में ढेर सारी भावनाएँ थीं। आज भी मैं लोगों को चे की टी शर्ट पहनकर घूमते देखता हूँ। शायद उनमें से काफी लोग जानते भी नहीं होंगे कि वो कौन है। उन्हें लगता है कि वो बॉब मार्ले जैसा कोई है। तो उस समय ऐसा लगा जैसे हमारा बड़ा भाई बोलिविया में मारा गया। और उस समय देश ऐसी स्थिति में था जहाँ ऐसा लग रहा था कि इस देश में कभी कोई हल नहीं होगा, ऐसा समय था। तो हमने सोचा, हमारा और बहुत से दूसरे लोगों का मानना था कि सशस्त्र क्रांति के अलावा इस देश के लिए कोई रास्ता ही नहीं है। स्कूल में भी ऐसे शिक्षक होते थे जो हमें ये चीज बताते थे। हर कहीं रूसी साहित्य दिखता था। हमने खूब पढ़ा और हमने रूसी साहित्य को अपने अंदर उतार लिया और वो सब सही लगता था। और मैं हमेशा गुस्से में रहता था। आपको विश्वास नहीं होगा, मगर मैं हमेशा गुस्से में होता था क्योंकि हर जगह मैं अन्याय देखता था, घर में, सड़क पर, हर कहीं,
everywhere, everywhere in
राजनीति और धर्म में, किसी भी जगह मुझे सिर्फ अन्याय, अन्याय और अन्याय दिखता था। इसलिए मैं हर समय चौबीसों घंटे किसी न किसी चीज को लेकर गुस्से में रहता था। जब आप गुस्से में होते हैं तो आप जल्दी समाधान चाहते हैं। आप समाधान के लिए इंतजार नहीं करना चाहते, आप तुरंत हल चाहते हैं। तो तेज समाधान हथियार बंद लड़ाई में नजर आता था। दक्षिण में उन दिनों चारू मजुमदार और सोमुलू के नशीले दिन थे। हम उस वजह से जोश में थे। मुझे उन दिनों का पछतावा नहीं है, मगर अब हम ऐसे समय में आ गए हैं जहाँ हम लोकतांत्रिक तरीके से एक संभावना की दहलीज पर हैं। इससे पहले दुनिया में कभी ऐसा नहीं हुआ है। मैं आपको बताना चाहता हूँ, एकमात्र देश जिसने एक अरब लोगों को गरीबी से आर्थिक खुशहाली के एक निश्चित स्तर तक पहुँचाया है, वो है चीन, ठीक है? मगर उन्होंने इसे कठोर, हिंसक तरीके से किया, बहुत सी बार गोलियाँ चलाकर किया। मगर उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है, क्योंकि लोगों को पीढ़ी दर पीढ़ी गरीबी में रखना उन्हें मारने से भी बुरा है। जबरदस्त गरीबी, जहाँ पोषण एक मुद्दा होता है, तो उन्होंने जो किया वो अपने तरीके से किया। आप उनकी निंदा कर सकते हैं या सराहना कर सकते हैं। मेरे लिए वो एक खास समझ है, पीड़ादायक समझ।
जिसका उन्होंने इस्तेमाल किया। और जब उन्होंने वो पा लिया जो वो पाना चाहते थे, तो अब वे धीरे धीरे एक लोकतांत्रिक प्रक्रिया की ओर बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। कम से कम वे खुली बाजार प्रणाली को अपना रहे हैं। मगर भारत में हमारे पास अनूठी संभावना है।
We can move
हम 50 से 60 करोड़ लोगों को अभी भी जबरदस्त गरीबी से खुशहाली के एक ठीक ठाक स्तर पर पहुंचा सकते हैं, सिर्फ अगले 10 से 15 सालों में। हम उसकी दहलीज पर हैं। एक लोकतांत्रिक प्रक्रिया के जरिए, बिना गोलियों, बिना हत्याओं के, बिना भारी कंट्रोल के, कुछ नहीं, कोई बल प्रयोग नहीं। हम बिना बल प्रयोग के ऐसा करने में सक्षम हैं। अगर हम ऐसा कर पाए, अगर हम सभी एक साथ आए तो ये होगा, वरना हम हमेशा दहलीज पे ही बैठे रहेंगे। अभी एक संभावना है, हम दहलीज को पार कर सकते हैं। मेरे ख्याल से हमें उस संभावना को हकीकत में बदलना चाहिए, क्योंकि इससे पहले कभी
any nation, anywhere.
किसी देश ने 60 करोड़ लोगों को एक पीढ़ी में गरीबी से एक ठीक ठाक खुशहाली में नहीं पहुंचा है। ऐसा कहीं नहीं हुआ है। पहली बार इस देश में ये कर सकते हैं। तो जब आप युवा थे, आप कम्युनिस्ट थे, अब आप ये कह रहे हैं। मैंने अपना रुख नहीं बदला है, मैं अब भी वही हूँ, क्योंकि मेरे लिए साम्यवाद का मतलब है कि एक व्यक्ति समुदाय को अपना ही रूप समझकर गले लगा ले, जो मैं अभी करता हूँ। मैं पार्टी में नहीं हूँ, क्योंकि पार्टी मेरी समझ से बाहर है, मगर साम्यवाद मेरे अंदर से नहीं गया है। हम एक समुदाय हैं जहाँ हम साथ रहते हैं। कुछ हजार लोग जाति, वर्ग, धर्म, किसी भी फर्क से परे एक साथ रहते हैं। मैंने ईशा योग केंद्र आने वाले किसी से भी नहीं पूछा कि आपका धर्म क्या है, आपकी जाति क्या है। मैं पूछता ही नहीं, क्योंकि ये मेरे मन में ही नहीं आता। तो जेएनयू में मैं दक्षिणपंथी कैसे बन गया, मैं नहीं जानता। तो मुझे लगता है कि आज जब हर कहीं सूचना उपलब्ध है, तो युवाओं, शिक्षित लोगों को, आप सभी रिसर्च करने वाले हैं, आपको कम से कम थोड़ा शोध करना चाहिए, ठीक है? बस किसी के बारे में निराधार राय कायम करना जिससे आप मिले तक नहीं हैं, ये मैंने हर कहीं, खासकर इस देश में देखा है। दुनिया में कहीं और ऐसा नहीं होता। मैं ये देख रहा हूँ। इस देश में जो लोग मुझसे कभी मिले ही नहीं हैं, वे मेरे बारे में मुझसे ज्यादा जानते हैं। जिन्होंने मुझे कभी नहीं देखा है, ना मिले हैं, ना बात की है, वे मेरे बारे में मुझसे ज्यादा जानते हैं। मेरे ख्याल से आपको उन्हें पीएचडी दे देनी चाहिए, क्योंकि वे ऐसी कल्पना से भरी रिसर्च कर रहे हैं।
तो मैं सरकारों के साथ काम कर रहा हूँ, करता रहूँगा, हर किसी को बता दीजिए, जो भी सरकार चुनी जाती है, क्योंकि मैं लोगों की इच्छा का सम्मान करता हूँ। मेरी राय बड़ी नहीं है, मेरी राय इस देश के लोगों की मर्जी से बड़ी नहीं है, हमेशा।
sadhguru, अगर हम आपकी बात मान भी लें, तब भी यह सोच बहुत मजबूत है कि दक्षिण पंथ की ओर झुकाव तो है, क्योंकि जैसे आ, यह क्या आप क्या आप महसूस करते हैं कि यह 2019 के लिए वोट जुटाने का अच्छा समय है यूथ एंड ट्रुथ अभियान के जरिए?
देखिए, ठीक है, देखिए, अगर मैं आह्वान करता हूं, मुझे यूनिवर्सिटी से यूनिवर्सिटी जाने की जरूरत नहीं है। अगर मैं आह्वान करूं तो किसी भी पार्टी को काफी वोट मिल जाएँगे, ठीक है।
Any party.
मगर मैं आपको बताता हूं, मैं आपको बताता हूं, मेरी बेटी मुझसे पूछती है मुझे किस पार्टी को वोट देना चाहिए, मैं उसे नहीं बताता। मैं उससे कहता हूं कि तुम्हें खुद सोचना चाहिए, वो एक कलाकार है। तो मैं उसे कहता हूं कि तुम्हें सोचना चाहिए कि तुम्हारे और तुम्हारे आसपास के लोगों के लिए क्या अच्छा है, चाहे वो मेरे लिए अच्छा ना हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तुम्हारे और आसपास के लोगों के लिए, कलाकारों के समाज के लिए जो अच्छा है उस पार्टी को वोट देना चाहिए, ना कि मेरे कहने पर। योग केंद्र में और हर कहीं जहाँ मैं जाता हूं लोग पूछते हैं, sadhguru मैं किसे वोट दूं? मैं कहता हूं मैं लोकतंत्र को नष्ट करने का काम नहीं करूंगा, क्योंकि अगर मैं आह्वान करता हूं और मान लीजिए एक करोड़ लोग वोट देते हैं, तो क्या ये लोकतंत्र को नष्ट करना नहीं होगा? आपने एक लोकतंत्र को एक सामंती प्रक्रिया में बदल दिया है कि एक नेता आह्वान करता है और हर कोई आँख मूंद कर किसी को वोट देता है। आप यही बदलने की कोशिश कर रहे हैं। लोग धर्म, जाति, वर्ग और हर तरह की बकवास के आधार पर वोट दे रहे हैं। इसे बदलने की जरूरत है। जब हर व्यक्ति खुद सोचकर वोट देता है, हर बार नए सिरे से यह कहता है, किसी पार्टी के लिए समर्पित नहीं होता, सिर्फ तभी लोकतंत्र जीवित रह सकता है। ये हमारी सबसे कीमती चीज है, क्योंकि लोकतंत्र की सबसे कीमती चीज यह है कि सत्ता बिना खून खराबे के बदल सकती है। मानव जाति के इतिहास में ऐसी चीजें कभी नहीं हुई हैं। चाहे परिवार में ही सत्ता बदलनी हो, किसी न किसी का खून बहेगा, हाँ या नहीं? ये ऐसा ही रहा है, मगर पिछले सौ डेढ़ सौ सालों में पहली बार हम खून खराबे के बिना नेतृत्व बदलने में सक्षम रहे हैं। इसे कम मत समझिए, कभी कम मत समझिए।